Hello friends, welcome to our channel. Well, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बरसात के मौसम में हमें वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो खानी चाहिए जिससे हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़े, हमारे शरीर का इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग हो, बूस्ट हो, और वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो हमें अवॉइड करनी चाहिए। तो लेट्स स्टार्ट. तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि जो भी आगे वीडियोस मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो हमें चीज़ लेनी चाहिए बरसात के मौसम में, वो है टर्मरिक यानी कि हल्दी। जी हाँ, हल्दी जो कि एंटीबायोटिक है, एंटी माइक्रोबियल है और इसमें रोगों से लड़ने की ज़बरदस्त शक्ति है। तो हमें सबसे पहले अपने आ, हम इसके लिए ऐसे ऐसे ले सकते हैं कि कच्ची हल्दी को आप एक गिलास दूध में उबाल लें और उसको अच्छे से क्रश करके उसमें डालें और उसके बाद उसे छान लें एक आधा इंच के आ, क्या कहते हैं कच्ची हल्दी के टुकड़े को, और उस छाने हुए दूध को ठंडा होने दें और उसे पी लें। चाहे तो आप उसमें शहद भी मिला सकते हैं और नहीं तो आप कच्ची हल्दी का टुकड़ा भी अगर खा सकते हैं तो खा लें। और दूसरी चीज़ है, दूसरे नंबर पर आता है गिलोय। गिलोय जो कि इम्यूनिटी सिस्टम को बहुत स्ट्रॉन्ग करता है, उसमें कई रोगों से लड़ने की क्षमता है। तो आप गिलोय का रस को सुबह शाम ले सकते हैं। जिन लोगों का पित्त प्रकृति के हैं, जिनको गिलोय के रस को खाने से गर्मी बढ़ जाती है शरीर में, तो वो लोग एक एक चम्मच उसमें शहद का भी मिला करके ले सकते हैं। नेक्स्ट आता है हनी यानी कि शहद। शहद भी जो है रोगों से लड़ने की काफ़ी क्षमता रखता है और इसमें अगर हम दूध में मिला के हनी को खाते हैं तो हमारी बॉडी काफ़ी एक्टिव हो जाती है, सुस्ती भाग जाती है और जो है हमारे रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है। उसके बाद जो नेक्स्ट आता है वो है अदरक। अदरक को भी हम एज अ हर्बल टी के तौर पे भी ले सकते हैं या हम चाय में भी उसको डाल के खा सकते हैं और कई सब्जियों में के प्रयोग में भी जो है सब्जियों में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो सबसे जो बेस्ट तरीका है वो मैं मानती हूँ कि अदरक के एक डेढ़ इंच के टुकड़े को आप अच्छे से छील लें और उसको क्रश करके उसको एक गिलास पानी में उबालें। उसमें तीन चार पुदीने के पत्ते, तीन चार तुलसी के पत्ते और उसमें करी लीव्स कुछ डाल लें और उसको अच्छे से उबालने उबाल दे दें उसको। और जब वो थ्री फोर्थ रह जाए तो उसको नीचे उतार लें और थोड़ा ठंडा होने दें पीने योग्य। उसमें थोड़ा सा हनी ऐड करें और उसको सिप करके पी, सिप सिप करके पी जाए। तो इसको पीने से क्या होगा, घुट घुट करके आप जब पियेंगे तो क्या होगा, इसके जितने भी आ, एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ हैं और क्या कहते हैं आपका ये जो पुदीना है और करी लीव्स है या तुलसी है, इसमें एंटीबायोटिक तो होता ही हो, होता है, बल्कि इसमें जो है एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं। तो ये आपको आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को काफ़ी स्ट्रॉन्ग कर देगा और आप बीमार हो कभी नहीं पड़ेंगे। ख़ासतौर पे इस बदलते हुए मौसम में ये चीज़ ज़रूर ले लीजिए। अब बात करते हैं वो कौन सी चीज़ें हैं जो आपको इस बरसात के मौसम में नहीं खानी चाहिए। सबसे पहली चीज़ है दही। दही सावन के महीने में या फिर बरसात के महीने में दही को खाना मना किया जाता है, परहेज है उसका। उसका कारण यह है कि जब आप दही खाएंगे तो आपको कफ से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है।